हेलो स्टूडेंट, आज हम लोग Class-12 का Biology ncert का जो अध्याय फोर्थ है, चैप्टर फोर्थ जनन स्वास्थ्य, वो पढ़ेंगे। ठीक है, अभी तक हम लोग ने पढ़ा था मानव जनन तंत्र के बारे में पढ़ रहे थे हम लोग। मानव जनन कैसे होता है ये हम लोगों ने पढ़ लिया था। अब हमारा अगला जो टॉपिक है, अगला जो चैप्टर है वो है जनन स्वास्थ्य। ये है कि जो जनन संबंधी जो हमारा स्वास्थ्य है उसको कैसे मेंटेन रख सकते हैं, कैसी कौन सी बीमारियाँ होती हैं जो इसको इफेक्ट करती हैं, तो ये सारी जो चीज़ें हैं हम लोग इस चैप्टर में पढ़ेंगे। तो आइए अब हम लोग स्टार्ट करते हैं। पिछले अध्याय में आपने जनन तंत्र, रिप्रोडक्टिव और उसके प्रकार्यों के बारे में पढ़ा था। अब उससे जुड़े निकट शीर्षक अर्थात जनन स्वास्थ्य के बारे में चर्चा करेंगे। अब हम लोग को उसके आगे जो है उससे रिलेटेड टॉपिक्स पढ़ना है। हम जनन स्वास्थ्य सब शब्द से क्या तात्पर्य समझते हैं? ये शब्द साधारणतया स्वस्थ जनन अंगों और उसके सामान्य प्रकार्यों से संबंधित है। वस्तुतः ये एक व्यापक परिप्रेक्ष्य को दर्शाता है जिसके अंतर्गत जनन के भावनात्मक एवं सामाजिक पहलू जुड़े हुए हैं। विश्व स्वास्थ्य संगठन यानी वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, जिसको डब्ल्यू एच ओ भी बोलते हैं, के अनुसार जनन स्वास्थ्य का अर्थ जनन के सभी पहलुओं सहित, इस पे ध्यान दीजिएगा, डब्ल्यू एच ओ की जो डेफिनेशन है कि जनन स्वास्थ्य का अर्थ है जनन के सभी पहलुओं सहित एक संपूर्ण स्वास्थ्य अर्थात शारीरिक, भावनात्मक, व्यवहारात्मक तथा सामाजिक स्वास्थ्य है। तो इसलिए ऐसे समाज को जननात्मक रूप से स्वस्थ समाज कहा जा सकता है, यानी कि शारीरिक, भावनात्मक, व्यवहारात्मक जो ये सामाजिक स्वास्थ्य है, स्वास्थ्य की जो डेफिनेशन है वो ये दी है। तो आइए हम लोग पढ़ते हैं। जनन स्वास्थ्य समस्याएँ और कार्यनीतियाँ, यानी जनन स्वास्थ्य में क्या-क्या समस्याएँ थी और क्या-क्या कार्यनीतियाँ हुई। विश्व में भारत ही एक पहला ऐस, एक ऐसा देश था जिसने राष्ट्रीय स्तर पर संपूर्ण जनन स्वास्थ्य को एक लक्ष्य के रूप में प्राप्त करने के लिए राष्ट्रीय कार्य योजना और कार्यक्रमों की शुरुआत की। इन कार्यक्रमों को परिवार नियोजन, पहले परिवार नियोजन के नाम से और अब परिवार कल्याण के नाम से जाना जाता है। इसकी शुरुआत हुई थी उन्नीस सौ इक्यावन में। उन्हें परिवार नियोजन नाम से एक कार्यक्रम शुरू किया गया और अब उसे परिवार कल्याण के नाम से जाना जाता है। पिछले दशकों में समय-समय पर इनका आवधिक मूल्यांकन भी किया जाता है, जैसे कि डा-, पूरा डेटा लेते थे, किसके ग-, कितने बच्चे हैं, क्या है, उस हिसाब से लोगों को एजुकेट किया जाता था।
जनन संबंधित और आवधिक क्षेत्रों में इसमें सम्मिलित करते हुए बहुत उन्नत व व्यापक कार्यक्रम फ़िलहाल जनन एवं बाल स्वास्थ्य सेवा कार्यक्रम यानी आरसीएच के नाम से प्रसिद्ध है। यानी गवर्नमेंट जो होती है तरह तरह की स्कीम चलाती है जिससे लोग एजुकेट हों या जो उनके स्वास्थ्य है उनको लाभ मिल सके। जो गाँव में देखिए, जो गाँव में फीमेल होती हैं या गाँव के जो लोग होते हैं वो ज़्यादातर जो ऐसे एरिया हैं ग्रामीण क्षेत्रों में, वहाँ पे लोग बिल्कुल अवेयर नहीं होते हैं। इन कार्यक्रमों के अंतर्गत जनन संबंधी विभिन्न पहलुओं के बारे में लोगों में जागरूकता पैदा करते हुए जननात्मक रूप से स्वस्थ समाज तैयार करने के लिए अनेक सुविधाएँ व प्रोत्साहन दिए जा रहे हैं। यानी कि लोगों को इसके बारे में जागरूक किया जाता है। श्रव्य तथा दृश्य यानी ऑडियो और विजुअल और मुद्रित सामग्री की सहायता से सरकार एवं सरकारी एवं गैर सरकारी संगठन जनता के बीच जनन संबंधी पहलुओं के प्रति जागरूकता पैदा करने के लिए विभिन्न उपाय कर रहे हैं। उपर्युक्त सूचनाओं को प्रसारित करने में माता पिता, अन्य निकट संबंधी, शिक्षक एवं मित्रों की भी प्रमुख भूमिका है। विद्यालयों में यौन शिक्षा की पढ़ाई को बढ़ावा दिया जाना चाहिए ताकि युवाओं को सही जानकारी मिल सके और बच्चे यौन संबंधी विभिन्न पहलुओं के बारे में फैली भ्रांतियों पर विश्वास ना करें और उन्हें यौन संबंधी गलत धारणाओं से छुटकारा मिल सके। यानी कि कहा जा रहा है कि ऐसे एजुकेशनल प्रोग्राम चलाने चाहिए कि जिसमें जो ये सेक्सुअल जो नॉलेज है वो बच्चों को दी जानी चाहिए ताकि जो गलत फहमियाँ हैं वो दूर हों, लोगों को सही चीज़ें पता हो। देखिए अभी भी गाँव वगैरह में बहुत सारे लोग गलत तरीके से सोचते हैं, जैसे कि लोगों को नॉलेज नहीं है चीज़ों की, वो भ्रमित रहते हैं। लोगों को जनन अंगों, किशोरावस्था उनसे संबंधित परिवर्तन, सुरक्षित और स्वच्छ यौन क्रियाओं, यौन संचारित रोगों एवं एड्स के बारे में जानकारी विशेष रूप से किशोर आयु वर्ग में जनन संबंधी स्वस्थ जीवन बिताने में सहायक होते हैं। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल, अब मान लीजिए कोई फीमेल है, गाँव की जो फीमेल है उनको मासिक के बारे में सही जानकारी नहीं रहती है कि मासिक में जो जो भी कैसे करना है, किस तरीके से करना है। जो लोग ये गंदे कपड़े वगैरह का इस्तेमाल करती हैं फीमेल, उनसे इन्फेक्शन का बहुत चांस रहता है। इसीलिए जो ये सैनिटरी पैड्स आते हैं उनके बारे में लोगों को अवेयर किया जाता है कि उनका यूज़ किया जाए। कभी कभी कोई किसी किसी स्कीम में गवर्नमेंट के थ्रू बढ़ता भी है, तो ये सब चीज़ें होती हैं। और उसके अलावा जैसे कि एड्स के बारे में पहले ये था कि लोग ये समझते थे कि साथ में अगर किसी को एड्स हो जाता था तो उसको बिल्कुल छुआछूत समझा जाता था, उनके साथ कोई बैठता नहीं था, उठता नहीं था। तो एड्स कभी भी ऐसे नहीं फैलता, एड्स हमेशा ब्लड कांटेक्ट ये सबसे फैलता है, साथ में खाना खाने, पानी पीने, ये सबसे एड्स नहीं फैलता। ब्लड कॉन्टैक्ट्स है या फिर सेक्सुअल रिलेशन है किसी का, तो इस तरीके से फैलेगा।
लोगों को शिक्षित करना विशेष रूप से जनन क्षम जोड़ी तथा वे लोग जिनकी आयु विवाह योग्य है, उन्हें उपलक्ष्य जन्म नियंत्रक गर्भ निरोधक विकल्पों तथा गर्भवती माताओं की देखभाल, माँ और बच्चे का प्रसवोत्तर पोस्टनेटल देखभाल आदि के बारे में स्तनपान के महत्व को लड़का या लड़की के सम, को समान महत्व एवं समान अवसर देने की जानकारियाँ आदि से जागरूक स्वस्थ परिवारों का निर्माण होगा। यानी कि गर्भ निरोधन, जन्म नियंत्रण के लिए बहुत सारे ये जो बहुत सारे उपाय मतलब हैं, जैसे कि फ़िज़िकल बैरियर है या कि फिर कंट्रासेप्टिव पिल्स आती हैं या फिर उससे ऑपरेशन करके जो ये वैसेक्टॉमी और ट्यूबेक्टॉमी होती है मतलब बहुत सारे तरीके हैं। तो गर्भ निरोधन के तरीके, जैसे कि आए हम देखते हैं कि गाँव वगैरह में अक्सर ऐसे होता है कि एक बच्चा भी गोद में ही है, दूध पी रहा है वो, कि अगला बच्चा गर्भ में आ गया, या फिर कई कई एक एक ही मतलब एक माता पिता से कई कई बच्चे हैं, कई कई संतान है, तो उस तरह से बहुत सारी चीज़ें नहीं सही रहती हैं। तो इसके लिए यानी कि उन, उनके बारे में भी लोगों को अवेयर किया जाए, जागरूक किया जाए। लोग जानते ही नहीं कि इसके तरीके क्या हैं। या फिर ऐसे भी होता है कि उन्हें जानकारी नहीं रहती है, उन्हें बच्चा नहीं चाहिए होता है, जानकारी नहीं होती है, फिर लेकिन जानकारी ना होने की वजह से प्रेगनेंसी हो जाती है। फिर वो लोग दो महीना तीन महीने के बाद उसका क्या कराती हैं, वो एबॉर्शन कराती हैं या फिर कोई पिल्स ले लेती हैं ऐसी, तो उससे स्वास्थ्य को उनके नुकसान होता है। तो पहले से अगर जानकारी हो तो ये सब चीज़ें नहीं होंगी। अनियंत्रित जनसंख्या वृद्धि से होने वाली समस्याओं तथा सामाजिक उत्पीड़न जैसे कि यौन दुरुपयोग एवं यौन संबंधी अपराधों के बारे में जागरूकता पैदा करने की आवश्यकता है, ताकि लोग इन्हें रोकने और जननात्मक रूप से जिम्मेदार एवं सामाजिक रूप से स्वस्थ समाज तैयार करने के बारे में विचार करें और आवश्यक कदम उठाएँ। जनन स्वास्थ्य प्राप्ति के लिए विभिन्न कार्य योजनाओं के सफलतापूर्वक क्रियान्वयन के लिए मजबूत संरचनात्मक सुविधाओं, व्यावसायिक विशेषज्ञता तथा भरपूर भौतिक सहारों की आवश्यकता होती है। लोगों को जनन संबंधी समस्याओं जैसे कि सगर्भता, प्रसव, यौन संचारित रोगों, गर्भपात, गर्भ निरोधक, ऋतुस्राव, माहवारी संबंधित समस्याओं, बंध्यता यानी बांझपन आदि के बारे में चिकित्सा सहायता एवं उपलब्ध देखभाल उपलब्ध कराना आवश्यक है। देखिए जगह जगह पे हम देखते हैं सी एच सी वगैरह बना होता है या फिर जो गवर्नमेंट हॉस्पिटल है या देखिए जो सी एच सी रहता है वहाँ ये सब चीज़ें जो होती हैं वो बताई जाती हैं, की जाती हैं। बढ़ती मादा भ्रूण हत्या की कानून रोक के लिए उल्बवेधन यानी एमनियोसेंटेसिस जांच, लिंग परीक्षण में वै, पर वैधानिक प्रतिबंध तथा व्यापक बाल प्रतिरक्षा रक्षीकरण टीका आदि कुछ महत्वपूर्ण कार्यक्रमों को भी शामिल किया गया है। हमें पता है कि जो भ्रूण के जो लिंग की जांच होती है वो क्राइम है। क्या करते हैं लोग कि पहले से ही पता कर लेते हैं, अगर जो मादा भ्रूण रहता है उसको नहीं दुनिया में लाते, लड़की होती है तो उसको अबॉर्ट करा देते हैं। तो इसलिए ये जो है रोक है इस पर। एमनियोसेंटेसिस एमनियोसेंटेसिस एक प्रकार का टेस्ट है। उसमें क्या करते हैं, जो एमनियोटिक फ्लूइड रहता है, जिसमें जो भ्रूण रहता है वो रहता है, उसमें से क्या करते हैं, उससे जो विकासशील भ्रूण की कोशिकाएँ होती हैं उसका विश्लेषण किया जाता है। इस विधि से भ्रूण में होने वाले विभिन्न आनुवंशिक शिकार विकार जैसे Down syndrome, haemophilia, Down syndrome ये जो होता है क्रोमोसोम की एबनॉर्मेलिटी से होता है। जो इक्कीसवां क्रोमोसोम होता है उसमें गड़बड़ी की वजह से डाउन सिंड्रोम होता है। हीमोफीलिया, हीमोफीलिया जो है एक ब्लड का डिसऑर्डर है। सिकल सेल एनीमिया आदि की उपस्थिति का का पता लगाया जाता है। जैसे क्या होता है कि जो बच्चे अगर ऐसे रहते हैं तो अगर मतलब पहले से पता चल जाता है कि कोई बच्चा है जो कि मानसिक रूप से उसका संतुलन पैदा होने के बाद ठीक नहीं होगा तो उसे अबॉर्ट करा देते हैं। क्या आप जानते हैं कि सहेली नामक गर्भ निरोधक गोली की खोज भारत के लखनऊ में के केंद्रीय औषध अनुसंधान संस्थान यानी central drug research institute CDRI ने की है। सहेली नाम की गर्भ निरोधक गोलियाँ होती हैं, उसकी जो खोज थी वो कहाँ से, भारत में लखनऊ में बनी वो। यौन संबंधित मामलों के बारे में बेहतर जागरूकता, अधिकाधिक संख्या में चिकित्सा सहायता प्राप्त प्रसव एवं बेहतर प्रसवोत्तर देखभाल से मातृ शिशु मृत्यु दर में गिरावट आई है। यानी कि अब क्या होता है, पहले के लोग क्या करते थे कि घर पे ही डिलीवरी कराते थे, जिसकी वजह से बहुत मतलब मैटरनल और जो नेटल दोनों को ये होता था कि एक चांस रहता था कि कोई भी प्रॉब्लम हो सकती है। लेकिन अब तो लोग अब फिर भी अवेयर हो गए हैं, तो ये है कि जो सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र होता है वहीं लेके चले जाते हैं, तो कम से कम जो ट्रेंड लोग होते हैं इनकी देख रेख में डिलीवरी होती है। तो इसलिए घर पे डिलीवरी तो कराना कभी प्रीफर नहीं करना चाहिए, भले से आप सरकारी में जाके कराइए, क्योंकि कितना भी हो तो ट्रेंड लोगों के हाथ से होती है। और ये रहता था कि जैसे यहाँ पे ये नाल काटने के लिए जो भी औजार इस्तेमाल कर लेते हैं या कुछ भी, तो उससे इन्फेक्शन फैलता है, जिससे माँ और बच्चे दोनों की जान को खतरा हो जाता है। अब हमें जो पढ़ना है वो है जनसंख्या स्थायीकरण और जन्म नियंत्रण।
पिछली शताब्दी में किए गए विभिन्न क्षेत्रों में चहुमुखी विकास से लोगों के जीवन स्तर में महत्वपूर्ण रूप से सुधार हुआ है। क्या हुआ है कि सन 1900 ईस्वी में पूरे विश्व की जनसंख्या लगभग दो अरब यानी 2000 मिलियन थी, जो सन 2000 में तेज़ी से बढ़कर छः अरब हो गई तथा 2011 में 7.2 अरब पाई गई। ठीक यही प्रवृत्ति भारत में भी देखी गई, यानी कि जनसंख्या वृद्धि जो थी बहुत तेज़ी से बढ़ रही थी। ये जो डेटा है वो आप लोग को याद कर लेना है। इसका मतलब है कि आज दुनिया का हर छठा आदमी भारतीय है। इन सब का कारण संभवतः मृत्यु दर में तीव्र गिरावट तथा मृत्यु मातृ मृत्यु दर व शिशु मृत्यु दर इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट में कमी के साथ साथ जनन आयु के लोगों की संख्या में वृद्धि हो रही है। हालाँकि हमने अपने जनन एवं बाल स्वास्थ्य सेवा कार्यक्रम के माध्यम से इस जनसंख्या वृद्धि के दर में कमी तो की, लेकिन ये कमी नाम मात्र की हुई। क्या होता है अगर जनसंख्या बढ़ती है तो अन्न है या फिर बाकी जो चीज़ें जो लोगों को मिलनी चाहिए वो नहीं मिल पाती है। तो इसलिए जनसंख्या वृद्धि नियंत्रण के लिए भी डिफरेंट डिफरेंट प्रोग्राम चलाए गए, लोगों को अवेयर किया जाता है और उपाय बताया जाता है कि कैसे हम जनसंख्या वृद्धि पर कंट्रोल कर सकते हैं। हम दो हमारे दो इसीलिए कहा जाता है कि जनसंख्या पर कंट्रोल रहे। इस प्रकार की समस्या से निपटने का एक प्रमुख महत्वपूर्ण उपाय ये था कि लघु परिवार को बढ़ावा देने के लिए, देने हेतु गर्भ निरोधक उपाय अपनाने के लिए प्रेरित किया जाए। अब देखिए गवर्नमेंट, जो गवर्नमेंट बहुत सारी ऐसी स्कीम आती है तो जिसमें जो ये वैसेक्टॉमी और ट्यूबेक्टॉमी होती है वो लोग गवर्नमेंट खुद प्रमोट करती है इसको कराने के लिए। फैलोपियन उसमें क्या करते हैं, फीमेल में और मेल में क्या करते हैं कि ऐसे जो ये होता है जिससे मेल में जिससे स्पर्म जाना होता है उसको कट कर देते हैं और फीमेल में फैलोपियन ट्यूब को। तो क्या होता है कि इनमें ओवुलेशन और ये स्पर्म जो पहुंचना चाहिए वो नहीं पहुंचेगा। तो क्या होता है कि ये एक तरीका है, मीन्स कहने का मतलब ये है कि गवर्नमेंट प्रमोट करती है इस चीज़ को ताकि जो जनसंख्या वृद्धि है उस पर कंट्रोल पाया जा सके। संचार माध्यमों में विज्ञापनों के साथ साथ सुखी परिवार को प्रदर्शित करते हुए पोस्टर और पर्चे देखे होंगे, यानी कि दिखाया जाता है ना कि छोटा परिवार जो होता है वही सुखी परिवार है। जहाँ एक खुशहाल जोड़े के साथ दो बच्चों का परिवार हम दो हमारे दो नारे के साथ प्रदर्शित किए जाते हैं। बहुत सारे जोड़ों ने विशेष रूप से शहरों के कामकाजी युवा दंपतियों ने हम दो हमारा एक का नारा अपनाया है। यानी कि बहुत सारे लोग क्या करते हैं कि एक ही करते हैं। और फिर विवाह की एक एज सुनिश्चित की गई कि ऐसा ना हो कि बहुत छोटी बच्ची है या बहुत बचपन से शादी हो गई फिर ढेर सारे बच्चे हो रहे हैं, तो एक उम्र कर दी गई कि स्त्री के लिए 18 वर्ष और पुरुष के लिए 21 वर्ष, अगर इससे कम पे शादी कोई करवाता है तो वो क्राइम है।
एक आदर्श गर्भ निरोधक प्रयोगकर्ता के हितों की रक्षा करने वाला, आसानी से उपलब्ध, प्रभावी तथा जिसका कोई अनुषंगी प्रभाव या दुष्प्रभाव नहीं हो, या हो भी तो बहुत कम से कम। इसके साथ ही उपयोगकर्ता की कामेच्छा, प्रेरणा तथा मैथुन में बाधक ना हो। मीन्स क्या करते हैं कि ऐसी गर्भ निरोधक चीज़ का यूज़ करने के लिए लोगों को प्रमोट किया गया जिससे कोई दुष्प्रभाव ना हो और, और ये भी हो कि उनकी प्रेरणा और मैथुन में कोई बाधन भी ना हो। उसे जैसे पैरा प्राकृतिक परंपरागत रोध यानी बैरियर, आईयूडीज यानी कॉपर टी लगवा लेते हैं, मुँह से लेने वाले योग्य गर्भ निरोधक टीका रूप में अंतरोप तथा शल्य क्रियात्मक विधियाँ यानी बहुत सारी विधियाँ हैं। अब जो हमारी अलग अलग विधियाँ हैं उसको हम लोग अपने आगे की वीडियो में पढ़ेंगे कि क्या क्या तरीके हैं जिससे जो गर्भ है, सॉरी जो जनसंख्या है उस पर कंट्रोल पाया जा सकता है। ठीक है, मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you.